Me where you I will be miles high.
अस्सलामुअलैकुम everyone and welcome back to my channel. So I hope आप सभी लोग ठीक ठाक होंगे। मैं भी एकदम ठीक हूँ और आज मैं आपके साथ काफ़ी टाइम बाद कोई व्लॉग शेयर करने वाली हूँ। मैं जा रही हूँ अपने विलेज 3 से 4 दिनों के लिए, तो मैं आपके साथ विलेज जाने की सारी तैयारियाँ, जो पैकिंग मैं करूँगी वो सारी, और विलेज जाने के बाद वहाँ का लाइफस्टाइल, वहाँ के व्लॉग, सब कुछ आपके साथ शेयर करूँगी। सो अभी ये रात का व्लॉग है और नेक्स्ट मॉर्निंग हमको निकलना है विलेज के लिए। तो यहाँ पर मैंने कुछ कपड़े लगाए हुए हैं धुलने के लिए, because मैं चाहती हूँ कि जब मैं जा रही हूँ तो पीछे से कोई भी काम ना छूटे। तो घर की क्लीनिंग है और कपड़े जो बचे होते हैं वॉश करने के लिए वो सब कुछ करके ही जाती हूँ। यहाँ मैंने कुछ कपड़े आयरन करा के रखे हुए हैं। सॉरी काफ़ी ज़्यादा मेसी हो रहा है रूम because तैयारी चल रही है। अभी मैं अपना बैग पैक करने वाली हूँ, इसलिए मैंने काफ़ी सारे कपड़े निकाल के रखे हुए हैं। सो ये जो साइड टेबल है मेरे रूम में, it's basically a chest drawer. तो टेबल है ऊपर और नीचे चेस्ट ड्रॉर है, तो उसमें ही मैंने सारे कपड़े जो आयरन करा के हैं वो रखे हुए हैं। तो अब बस मुझे इनको बैग में डालना है और बहुत इजी हो जाती है पैकिंग। अगर पहले से आपके कपड़े आयरन किए हुए रखे हों, ऑर्गेनाइज रखे हों, तो आपको जस्ट वो निकालने होते हैं और बैग में रख लेने होते हैं। सो विलेज में काफ़ी टाइम बाद जा रही हूँ, पूरे एक साल के बाद जा रही हूँ रहने के लिए। और मैं अपने नानों के घर जा रही हूँ जो यहाँ से ऑलमोस्ट 60 किलोमीटर से ज़्यादा दूर नहीं है, जस्ट 1 और 1.5 आवर की ड्राइव है। तो बस वहीं पे हम जाएंगे और कैसा होता है village lifestyle वो सब कुछ मैं आपको दिखाऊंगी, because मुझे village lifestyle बहुत ज़्यादा पसंद है और मैं चाहती हूँ कि ये जर्नी मैं आपके साथ भी शेयर करूँ। एंड वन मोर थिंग, जैसा कि आप सब जानते हैं कि अक्टूबर स्टार्ट हो गया है, आज है 1 अक्टूबर और ये है मेरा बर्थडे का मंथ। 18 अक्टूबर मेरी बर्थडे है। तो इस मंथ को मैं कुछ स्पेशल बनाना चाहती थी, तो इस बार मैं ये करने वाली हूँ कि मैंने 30 डेज़ वीडियो चैलेंज शुरू किया है। I don't know मैं ये कंप्लीट कर पाऊँगी या नहीं, but I will try my best कि मैं पूरे इस मंथ में अक्टूबर में पूरे 30 डेज़ तक वीडियो अपलोड करूं विदाउट एनी गैप। और प्लीज़ मुझे आप लोगों का सपोर्ट चाहिए, क्योंकि अगर आप लोग वीडियोस को देखेंगे नहीं, सपोर्ट नहीं करेंगे, आपको पसंद नहीं आएंगे, तो फिर मेरा ये चैलेंज करने का कोई फ़ायदा नहीं है। So please do support me. और मैं आपके साथ डिफरेंट टाइप के व्लॉग्स और चैलेंजेस जो आप देखना चाहते हैं मुझे कमेंट बॉक्स में बताएं, तो वो सब कुछ शेयर करूँगी। एंड 30 डेज़ तक आपको रोज़ वीडियोस देखने को मिलेंगी होपफुली।
तो यहाँ पर मैं अपना जो छोटा सा एक बैग है, ट्रैवल बैग, ये भी सेट कर रही हूँ। ये वैनिटी टाइप का है, तो इसमें मैं अपना सारा स्किन केयर रख रही हूँ because skin care मैं मिस नहीं कर सकती हूँ। और ये मैंने कुछ टाइम पहले ही सामान मंगाया है, इसकी वीडियो I think आप देख चुके होंगे या आने वाले कुछ टाइम में देखेंगे। इंस्टाग्राम पे भी मैंने रिव्यूज़ दिए थे। ये है फेस मिस्ट है और डिओड्रेंट है, फेस सीरम है एंड ये एक बीबी क्रीम फाउंडेशन है, परफ्यूम है, हैंड क्रीम है। तो ये सारी चीज़ें एसेंशियल्स होती हैं। अगर आप विलेज आ रहे हैं तो आप अपनी स्किन का बहुत ध्यान रखिए। वेदर चेंज होता है वहाँ पे, आप खुले में रहते हैं तो धूप होती है, तो स्पेशली ये सनस्क्रीन जो मैंने रखी है ताकि फेस टैन ना हो। तो आप अपने ये कुछ एसेंशियल सामान हैं जो आपको एक वैनिटी में ज़रूर रख के ले जाने चाहिए। तो शायद आपको इस वीडियो से थोड़ा आइडिया मिल जाए अगर आप कहीं भी ट्रैवल कर रहे हैं, not only village. सो मैं कुछ इस तरह से ही बनाती हूँ अपना जो ट्रैवल के बैग्स हैं उनको इसी तरह पैक करती हूँ। और ये है सॉक्स जो कि कॉटन के सॉक्स हैं, तो वो मैं मोस्टली घर में भी यूज़ करती हूँ because जो मेरे फीट हैं मुझे बहुत ही उनको क्लीन रखना अच्छा लगता है, तो मैं हमेशा सॉक्स पहनना प्रेफर करती हूँ। यहाँ पे ये जो है सर्जिकल ग्लव्स आप देख रहे हैं मेरे बैग में क्या कर रहे हैं, तो मैं आगे चल के आपको बताऊँगी। इसका मैं एक DIY करने वाली हूँ। इनको फिंगर के पास से कट करना है मुझे और फिंगर के लिए कैप्स बनाने हैं, कवर बनाने हैं। क्यों बनाने हैं? Because ये फिंगर आप देख सकते हैं मेरी जो ये पक गई है। I think मुझे किसी चीज़ से एलर्जी हो गई है या फिर मैंने बहुत ज़्यादा डिश वॉशिंग की थी लॉकडाउन के टाइम पे जब कोई हेल्पर नहीं थी, तो वहाँ से एलर्जी हो गई और मेरा ये पूरा नाखून जो है वो पक चुका है। तो जिसको कहते हैं ना पस पड़ जाता है, तो इसलिए मैंने इसको कवर रखने के लिए वो मैं कैप्स बनाऊंगी, वो मैं आगे वीडियो में दिखाऊंगी। फ़िलहाल मैं अपना बैग पैक कर रही हूँ। उसमें मैंने आई ड्रॉप्स डाले हैं, फेस वाइप्स डाले हैं और ये सारा सामान है। साथ ही ये है मेरी वॉच जो कि है फिटबिट, जिसको आप फिट बैंड भी कहते हैं। इस पर कैलोरी काउंटर है, स्टेप्स हैं जिनको आप वॉच कर सकते हैं, अपने फ़ोन से कनेक्ट कर सकते हैं। तो ये स्मार्ट वॉच टाइप की है जिसको मैं हमेशा पहन के रखती हूँ, कहीं भी जाती हूँ तो रखती हूँ इसको। और साथ में इसका एक छोटा सा चार्जर भी है। तो बस हैंड बैग में कुछ इसी तरह की एसेंशियल चीज़ें मैं रखती हूँ। ये है एयरपॉड्स और ये मुझे आज ही रिसीव हुए हैं। इसको मैंने अर्जेंट बेसिस पे मंगाया है वन डे डिलीवरी के थ्रू और इसका रिव्यू मैं आपको आगे किसी वीडियोस में दूँगी because अभी आज ही जस्ट ये आए हैं और मैंने अभी यूज़ नहीं किए हैं, but I am so excited to use them. साथ ही मैं कुछ कैश रख रही हूँ, ATM card use रख रही हूँ। आप सोच रहे होंगे विलेज जाने में मैं ये डेबिट कार्ड क्यों रख रही हूँ। एक्चुअली वो विलेज है बट वहाँ पे ATM machines हैं, तो अगर मुझे कभी विड्रॉ करने हो पैसे तो मैं कर सकती हूँ। मतलब थोड़ा सा हमारे घर के पास में ही है तो इसलिए मैं रख रही हूँ इन केस अगर मुझे ज़रूरत पड़े कैश की। और साथ में मैंने थोड़ा सा कैश भी रखा हुआ है। ये देखिए, ये जो मैं आपको ग्लव्स दिखा रही थी उसकी मैंने फिंगर्स काट दी हैं, उसका ऑपरेशन कर दिया है। तो यहाँ मेरी फिंगर है जिसमें मैंने टेपिंग की हुई है, तो इसमें पानी नहीं लगना चाहिए, तभी ये जो पस है ये ठीक होगा, ये जो पस पड़ गया है वो सूखेगा। तो इसको ड्राई करने के लिए फिंगर को पानी से बचाना है। तो मैं कोई भी काम करूँ और हैंड्स में पानी ना लगे ऐसा इम्पॉसिबल है, तो ये कवर उस टाइम पे पहन के रखूँगी। ऑनलाइन फिंगर के कवर्स मिलते हैं इस टाइप के सर्जिकल, बट एक दिन पहले मुझे याद आया और पॉसिबल नहीं था ऑनलाइन मिलना, और यहाँ पास में कहीं से भी केमिस्ट के शॉप पे नहीं मिले, तो फिर मैंने DIY कर लिया। आप भी ज़रूर करिएगा और ये काफ़ी इफ़ेक्टिव भी रहा है। सो या अभी मैं यहाँ पे मैंने एक बॉडी लोशन भी डाल रही है साथ में अपने जो मेरा वैनिटी बैग है। और ये जो सामान है ये है chilli sauce, soya sauce, sesame seeds, cornflour. आप सोच रहे होंगे ये सब मैं वैनिटी में क्यों डाल रही हूँ। एक्चुअली वहाँ पर मुझे एक रेसिपी बनानी है ड्रैगन चिकन, वो मैं आगे के व्लॉग्स में दिखाऊंगी जब बनाऊंगी। मेरे कज़न्स ने स्पेशली बोला है कि तुम्हें यहाँ पे आके बनानी है, तो मैं ये सारा खाने का सामान यहाँ से लेके जा रही हूँ because ये सारी चीज़ें हैं, soya sauce and garlic sauce, ये सब वहाँ विलेज में नहीं मिलता है। तो मैं उनके लिए एक दिन बनाऊँगी तो मैं आपके साथ शेयर करूँगी। सो इसलिए मैं ये सारा सामान लेके जा रही हूँ। अभी यहाँ पे जो ट्रॉली बैग है इसमें मैंने सारे कपड़े अपने सेट कर लिए हैं और बस जल्दी से हो गई मेरी पैकिंग, क्योंकि मैंने पहले से आयरन करा के कपड़े रखे थे, वो जस्ट इसमें ला के मैंने सेट्स बना के रख लिए हैं। और ये हो गया है मेरा बैक पैक। तो I am all set to go. और कल मॉर्निंग में ही हमको निकलना है, ड्राइव करके ही जाना है because ज़्यादा दूर नहीं है मेरी village. So we will reach in about 1 और 1.5 आवर। यहाँ पे जो मेरी बेचारी फिंगर है उसका मैं ड्रेसिंग कर रही हूँ, वो रोज़ करनी पड़ती है because इसको क्लीन रखना भी काफ़ी इम्पोर्टेंट है। और ये सीज़र है और ये सर्जिकल टेप है, ये सारा कुछ सामान मैं लेके जाऊँगी। मैं कभी भी विलेज जाती हूँ तो वहाँ जो घर है वो साल भर बंद रहता है, साल में एक बार खुलता है। हम सारे कज़न्स वहाँ पे इकट्ठा होते हैं चेलम के टाइम पे। जैसा कि आप जानते हैं अभी मुहर्रम ख़त्म हुआ है, तो चेलम में वहाँ जाते हैं तो वहाँ सारा सामान लेके जाना पड़ता है because ताकि किसी चीज़ की वहाँ पे कमी ना हो, हमें सब कुछ मिल जाए टाइम पे। सो ये है मॉर्निंग का सीन जब हम निकल चुके थे अपने ट्रैवल पे। और अब आगे के व्लॉग्स बहुत ही इंटरेस्टिंग होंगे। और अगर आपको ये व्लॉग भी थोड़ा सा पसंद आया तो do give it a like. Channel पे फर्स्ट टाइम आया तो सब्सक्राइब कर दीजिए। I will see you in my next video. Till then, bye bye.